Everyone, myself Anish Vadhel और हम जनरल पैथोलॉजी डिस्कस कर रहे थे। देखो, लास्ट वीडियो में हमने नेक्रोसिस को पूरा कंप्लीट कर लिया था। आज हम इरिवर्सिबल सेल इंजरी में आगे Apoptosis को स्टार्ट करेंगे। देखो, Apoptosis को मैंने ना दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। आज के लेक्चर में मैं पूरा ब्रॉड एस्पेक्ट बताऊंगा आपको कि Apoptosis कहाँ कहाँ पर होती है, कैसे होती है, और इसके जो इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक पाथवे है ना, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ठीक है। देखो, Apoptosis के बारे में हमें थोड़ा बहुत तो आइडिया होगा ही, हमने फिजियो में भी पढ़ा था। Apoptosis मतलब प्रोग्राम सेल डेथ, ठीक है। और मेनली ये फिजियोलॉजिकल होता है, पर कुछ कुछ केसेस में पैथोलॉजिकल भी होता है। देखो, इसके एग्जाम्पल्स खास इंपॉर्टेंट है, तो एग्जाम्पल्स ध्यान रखना। और Apoptosis है ये यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर से लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आता है, तो इसको आप अच्छे से प्रिपेयर करना। देखो, फिजियोलॉजिकल Apoptosis है ना, ल्यूकोसाइटोसिस में देखने को मिलती है। ल्यूकोसाइटोसिस में जैसे एग्जाम्पल के लिए इन्फेक्शन हो गया, ठीक है, उसकी वजह से डब्ल्यूबीसी काउंट इंक्रीज हो जाएगा, पर कुछ टाइम के बाद डब्ल्यूबीसी काउंट वापस से नॉर्मल हो जाएगा। तो ये डब्ल्यूबीसी जो बढ़े थे वो वापस से कहाँ गए? वो वापस से तो बोन मेरो में जाएंगे नहीं, ये उन Apoptosis हो जाएगा उन इंक्रीज डब्ल्यूबीसी का, ठीक है, और उस तरह उनका डिस्ट्रक्शन हो जाएगा Apoptosis के थ्रू। फिर इम्यून रिस्पॉन्स में जैसे कि अगर कोई भी सेल्फ रिएक्टिव एंटीजन हो या self reactive T cell present हो, जो अपने ही सेल्स को रिकॉग्नाइज करके उन्हें उन पे ही अटैक कर दे रहा हो, तो उनको सप्रेशन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगर उनका सप्रेशन नहीं होगा तो वो ऑटो इम्यूनिटी कॉज कर देगा, इसीलिए यहाँ पर भी Apoptosis देखने को मिले। फिर देखो, एम्ब्रियोजेनेसिस होगी, उसमें बार बार कई टाइप के डिफरेंट टाइप के सेल्स का Apoptosis देखने को मिलता है। और पोस्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड में जब एंडोमेट्रियल लाइनिंग की शेड ऑफ देखने को मिलता है, वो भी Apoptosis का ही एग्जाम्पल है। और ये सारे फिजियोलॉजिकल Apoptosis के एग्जाम्पल है। देखो, पैथोलॉजिकल Apoptosis में एक एग्जाम्पल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो, वायरल हेपेटाइटिस होता है ना, उसमें हिपेटोसाइट्स है जो कि लिवर का स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है, उसका Apoptosis हो जाता है और उसकी वजह से काउंसिलमैन बॉडीज फॉर्म होती है। ठीक है, ये एमसीक्यू में पूछ सकते हैं, इसको खास ध्यान रखना। चलो इसके आगे चलते हैं, Apoptosis कैसे होता है वो देखते हैं। देखो, कोई भी एक सेल है, उसमें नॉर्मल सेल ऑर्गेनल्स भी है और उसके साथ साथ कई सारे डैमेज सेल ऑर्गेनल्स भी प्रेजेंट। ये डैमेज सेल ऑर्गेनल्स है ना, वो एक साइड पे कलेक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे और वहाँ पर सेल के पास एक छोटी सी एपोप्टोटिक बॉडी फॉर्म कर देंगे। एपोप्टोटिक बॉडी किस किस चीज़ से बनी होगी? देखो, सबसे पहले उसमें साइटोप्लाज्म होगा, फिर न्यूक्लियर फ्रेगमेंट होगा और सारे के सारे डैमेज सेल ऑर्गेनल्स होंगे। ठीक है, ये एमसीक्यू है, एपोप्टोटिक बॉडी किन किन चीज़ों से बनी, ठीक है, ये ध्यान रखना। फिर क्या होगा, ये एपोप्टोटिक बॉडी है, ये मतलब बहुत सारे पाथवे चलेंगे, इंट्रिंसिक पाथवे होगा, एक्सट्रिंसिक पाथवे होगा और फाइनली एपोप्टोटिक बॉडी है वो नॉर्मल सेल से सेपरेट आउट हो जाएगी।
और कई सारे अगर इसमें सेल ऑर्गेनल्स डेवलप डैमेज हो तो बहुत सारी एपोप्टोटिक बॉडीज फॉर्म होगी और फाइनली पूरा सेल का एनगल्फमेंट हो जाएगा। और ये एनगल्फमेंट का प्रोसेस है, इसको एफेरोसाइटोसिस बोलते हैं। फिर देखो एपोप्टोटिक बॉडी फॉर्म हुई, मैक्रोफेज आएगा उस पास और उसको इनगल्फ कर लेगा। इसको कंपेयर करें नेक्रोसिस से तो नेक्रोसिस में न्यूट्रोफिल आ रहा था, न्यूट्रोफिल की वजह से वहाँ पर एक्यूट इन्फ्लामेशन देखने को मिल रहा था, पर यहाँ पर न्यूट्रोफिल नहीं है तो इन्फ्लामेशन देखने को नहीं मिलेगा। ये भी खास एक इम्पॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना, ठीक है। एमसीक्यू में पूछ सकते हैं। देखो अभी इन सारे प्रोसेस में हुआ क्या, सबसे पहले सेल का श्रिंकेज हुआ क्योंकि एपोप्टोटिक बॉडी फॉर्म हुई तो सेल की साइज डिक्रीज हो गई। उसके बाद क्रोमेटिन का कंडेंसेशन होगा, क्रोमेटिन के कंडेंसेशन को पिक्नोसिस भी बोलते हैं और ये सबसे ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक इवेंट है Apoptosis का। इसको अगर हम नेक्रोसिस से कंपेयर करें तो नेक्रोसिस में क्रोमेटिन का लाइसिस मतलब कैरियोलाइसिस हो रहा था, यहाँ पर सिर्फ क्रोमेटिन का कंडेंसेशन होगा। फिर एपोप्टोटिक बॉडीज का फॉर्मेशन हुआ और एपोप्टोटिक बॉडी के कंटेंट्स याद रखना, इसके ऊपर से एमसीक्यू आता है। फिर एपोप्टोटिक बॉडी है उसको मैक्रोफेज के थ्रू फेगोसाइटोसिस कर दिए, ठीक है। पर देखो अब ये नॉर्मल बॉडी है उसमें पता कैसे चलेगा कि यही एपोप्टोटिक बॉडी है, अगर मैक्रोफेज ने इसका ही इनगल्फमेंट कर लिया तो। देखो इसको प्रिवेंट करने के लिए क्या होता है, मैक्रोफेज पे रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं जो कि फॉस्फेटिडिल सीरीन को सेंस करते हैं। देखो फॉस्फेटिडिल सीरीन है, ये फॉस्फोलिपिड है, ये नॉर्मली सेल के अंदर इनर साइड पे, सेल वॉल के इनर साइड पे होता है, पर जो एपोप्टोटिक बॉडी है उसमें ये बाहर की तरफ आ जाता है, मतलब आउटसाइड हो जाता है, वो एबनॉर्मल हो और मैक्रोफेज के पास उसके लिए उसको सेंस करने के लिए रिसेप्टर है। तो जैसे ही मैक्रोफेज ने सेंस किया कि फॉस्फेटिडिल सीरीन है वो बाहर की तरफ एक्सप्रेस होने लगा है, तो मैक्रोफेज उसको जाके इनगल्फ कर देगा, ठीक है। देखो यहाँ पर लिखा है मैंने रिसेप्टर मैक्रोफेज पे प्रेजेंट है जो कि फॉस्फेटिडिल सीरीन को सेंस कर सकते हैं, और फॉस्फेटिडिल सीरीन को फ्लिप आउट प्रोटीन भी बोलते हैं, ये ध्यान रखना। और देखो फॉस्फेटिडिल सीरीन को स्टेन करने के लिए एक स्पेशल स्टेन है एनेक्सिन वी करके, ये कंफर्मेटरी के लिए यूज होता है, ठीक है। तो ये भी आप एक पॉइंट ध्यान रखना, ये स्टेन पे खास एमसीक्यू आता है, वरना वाइवा में तो पूछते ही, ठीक है। देखो मैंने आज ट्राई किया है कि Apoptosis में आपको पूरा ब्रॉड आइडिया दे दूं कि होता क्या क्या है, कैसे डैमेज सेल हुआ, कैसे एपोप्टोटिक बॉडी फॉर्म हुई, कैसे मैक्रोफेज ने इनगल्फ कर लिया, ये सारी बातें आपको अ, समझ में आ गई। इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में मैं इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक दोनों पाथवे कवर कर दूंगा, तो आपका Apoptosis का कंसेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। Thank you so much for watching.